अस्सलाम वालेकूम मेरा नाम है नाजी मकरानी और आप देख रहे हो इंडियन तलका आज हम लोग बनाएंगे मेरी फेवरेट डीस कस्मीरी रोगन गोस सबसे पेले हम लोग कड़ाई में तेल डालेंगे अब डालेंगे खड़ा मसाला उसमें तेज पत्त, छोटी लाइची बड़ी लाईची और जीरा उसके बाद 4-5 प्याच काटके सलाइस प्याच काटके उसमें डालेंगे और उसको अच्छे से मिलाएंगे उसको लाल होने तक और उसको एकदम लान नहीं करना है जिससे कि अगर लाल हो जाएगा तो फिर वो कड़वा पना जाएगा तो हलका से लाल करना है उसको हलका से कलर आ जाएगा बुरून जब तक ही करना है तो उसको अच्छे से मिलाएंगे चलाते रहेंगे जिससे कि अच्छे से सब एक साथ मिला लोए यह मेरी फेवरेट डीस है और आप भी इसको घर पर बना के ट्राइ कर सकते हैं यह बहुत इस्वातदार है डीस कि इसको अच्छे से मिलाते रहेंगे जैसे ही सब एक सा उसकी वादš हलका सलाल हो जाएगा तो डालेगें में गालिक जिंजर पेस्ट गालिक को लस्टन का जिंजर अध्रक का पेस्ट बनाएंगे और उसको मिस करेंगे is मैं बांगे अनिक और मसा रे प्राइगा में अव्कांया से深े जरें श्रूर झेलिए राबड़ा रेट चिली डालेंगे इसमें मरतमरा फ्राइट हो स्याँ एसमें हमेडर कशीया एक तक हिली तक Crabs मे ठाम अच्छार 192 ऑर एवडрь अच्छाएम वाड़ा है कि अभी आपको सायद लग रहा होगा मेरी आवाज में प्रोब्लम है क्योंकि मैं मैं मेक से नहीं एसे रिकोटिंग करता हूं मोबाइल से अभी देरे देरे साव होगा अब हम लोग डालेंगे इसमें मसाला नमक डालेंगे दो चमाच और रेट चिल्डी हम कम यूज करेंगे इसमें गिरीन चिल्डी यूज करेंगे बाद में हल्दी डालेंगे और यह है जीरा पोडर और एक चमाच डालेंगे जीरा पोडर दो चमाच डालेंगे इसमें धन्या पोडर और थोड़ा से एट करेंगे हम लोग पिशावा गरम मसाला इसको अच्छा से मिलाएंगे और इसमें थोड़ा सा पानी हम लोगेड करेंगे जिससे कि हमारा जो मसाला अच्छा से बुण जाए जो मसाले की स्मयले वुना आए इसमें और ये चार से पास टामाटर काट रखें स्लाइस अब इसमें चार से पास टामाटर मिलाएंगे हम लोगी से इसको अच्छे से मिलाते रहे न जिसकी मतन में इसका मसाला मिक्स हो जाए थोड़ा समाट इसमें पानी और एट करेंगे जिसकी मसाला जो मतन को अच्छे से मिक्स हो जाए अगर आपकी कुछ भी समझ में नहीं तो यूटूब पर जाएए मेरे और वहाँ पर कमेंड करके पूछिए तो हमें आपको बताऊंगा यह थोड़ा काजू का पेस्ट है इससे थोड़ा यह डालेंगे जिसकी साइनिंग बड़े काजू को पेस्ट है इसमें साइनिंग अच्छा आता है अच्छा कुछ टेस्ट अच्छा आता है एक वार जरू ट्राइ करिएगा बहुत अच्छी डीस है मेरी फेवरेट डीस है रिश्टूर्यन की डीस है कस्मिरी रोगन गोस इसको अच्छा स्धूर्यन के बाद अभी इसको ना हम लोगXफूकर में ढल देंगे को कुछन में डाल के इसको चार सीट्री लगाएंगै जिससे कि शीम लिगतन अच्छे से सपग जाये इसको हम लोग्त केरह में निकाल देंगे उसको आपको अगर कुछ भी समझ में नाय वीडियो में तो आप मेरों को कमेंड करिए यूटूब पर जाके और मैं आपका जबाब दूँगा अब इसमें इतना पानी डाले कि मटन अच्छे से पक जाए एक से डेल लीटर तक हम इसमें पानी येट करेंगे जिससे हमारा मटन अच्छे से सोफ्ट हो जाए टाइड ना रहे जिसको चाठ से पांच से लोगाएंगे क्योंकि मैं साथ अफरी कम हूं तो यहां का मटन थोड़ा सोफ्ट होता है तो चार सीटी में हो जाता है इंडिया में पांच-छे सीटी लेता है है और यह सीटी लगने के बाद हम लोग इसको इसका सेफरेट कर देंगे इसका पानी अलग छान लेंगे इसका स्टोक और इसका मसाला अलग और इसमें से जो खड़ा मसाला डाला वो हम लोग निकाल लेंगे और फिर इसका जो टामाटर और जो प्याज जो बचा है उसको हम इसका जो जूस है उसमें डालके पीज देंगे हम लोग और एक बात याद रखना दोस्तों कि इसको अच्छे से छान ते रहे जब इसको लाश्ण भी इसको हम लोग डालेंगे तो अच्छे से छान लेंगे और यह कंप्लीट जब बन जाए तो हम इसमें एक तड़का यह को अभी बताता हूं वह तल कर ट्लग हम लोग ड्रवार अ कि सबनाएंगे अप्स हने और हम लोग कैसे बनाएंगे उसकर मैं विद् плат आता हूं इसी का आगे आप देख सूर्आ अब हम इसका रोगन बनाएंगे इसमें पहले डालेंगे देशी की फिर एक चम्मस रेट चिली पोडर हाफ चम्मस डालेंगे इसमें कस्तुरी मेथी और थोड़ा सा डालेंगे कटावा कोत मेर और इसको थोड़ा सा गरम करके जाधा नहीं करना जिससे यह कड़वा पनवा जाता इसको जाधा करना से और इसके उपर डाल देंगे